बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Welcome to my kitchen. मैं हूं Chef Hafsa और आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही डिलीशियस से पोटैटो cheese balls की रेसिपी लेके आई हूँ। ये बाहर से स्पाइसी और क्रिस्पी होंगे, अंदर से बहुत ही चीज़ी और डिलीशियस से होंगे। तो बहुत ही यमी रेसिपी है, आइए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें चाहिए बॉइल्ड पोटैटोज़ यानी कि उबले हुए आलू। आलू को उबाल के उसके छिलके उतार के उसको सिंपल मैश कर लेना है। तो आलू यहाँ पे अच्छे से मैश हो गए हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे उबली हुई चिकन। बॉइल्ड चिकन को जस्ट मैंने फाइन श्रेड कर लिया है। साथ ही इसमें ऐड करेंगे two tablespoon mayonnaise, one teaspoon mustard paste, flavour के लिए one teaspoon chicken powder, one teaspoon parmesan cheese powder, half teaspoon salt यानी कि नमक, one four teaspoon oregano, half teaspoon red chilli powder, one four teaspoon black pepper powder, two tablespoon यहाँ हम बाइंडिंग के लिए ऐड करेंगे cornflour, two tablespoon fine chop किया हुआ हरा धनिया यानी कि कोरिएंडर। और अब हम इस सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो ये अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अब पोटैटो चीज़ बॉल बनाने के लिए सिंपल थोड़ा सा आलू का मिक्सचर इस तरह से हाथ में लेंगे, अच्छे से इसको कंबाइन करेंगे और इस तरह से देखिए बीच में थोड़ी सी स्पेस बना लेंगे। अब यहाँ सिंपल मैंने मोज़रेला चीज़ और चेडर चीज़ को स्मॉल क्यूब्स में कट कर लिया है। इस तरह दो तीन क्यूब्स लेंगे, आलू के मिक्सचर के दरमियान में रखेंगे इस तरह और अच्छे से इसको बंद कर लेंगे। बिल्कुल अच्छे से देखिए इस तरह से इसको पैक कर लेना है ताकि चीज़ एकदम दरमियान में हो। और इस तरह से बॉल बना के तैयार कर लेनी है। तो जी तमाम पोटैटो बॉल्स बन गए हैं। अब हम इसके ऊपर बहुत ही डिलीशियस सी क्रम कोटिंग करेंगे। तो उसके लिए हम एक चॉपर में ऐड करेंगे हॉट फ्लेमिंग चीटोस या कोई भी स्पाइसी से चिप्स ले लें और चिप्स को ग्राइंड करके इसके क्रम्स बना लें। तो इस तरह से बहुत ही डिलीशियस से क्रम्स जो है वो बन जाएंगे। इसको एक बोल में निकालेंगे। अब हम एक बोल में ऐड करेंगे दो अंडे और अंडों को अच्छी तरह से फेंट लेंगे। पोटैटो चीज़ बॉल पे अब हम कोटिंग करेंगे तो उसको सबसे पहले हम कोट करेंगे सिंपल मैदे में इस तरह से।
एक्स्ट्रा मैदे को हटा लेंगे और फिर हम इसको ऐड करेंगे अंडे के मिक्सचर में। अंडे को इस पर अच्छी तरह से कोट कर लेंगे, फिर हम इसको ऐड करेंगे स्पाइसी चिप्स जो हमने क्रम्स बनाए थे उसमें, और इससे फ्लेवर जो इसका बहुत इन्हेंस हो जाएगा और बहुत डिलीशियस लगेगा। तो जी तमाम पोटैटो cheese balls पर अच्छी तरह से कोटिंग हो गई है। अब हम इसको एक दो घंटे के लिए फ्रीज़र में रखेंगे ताकि कोटिंग जो है वो थोड़ी सी मजबूत हो जाए, और फिर हम इसको डीप फ्राई करेंगे। इसको डीप फ्राई हम तब तक करेंगे जब तक चीज़ जो है वो अंदर अच्छे से मेल्ट ना हो जाए। तो हाई फ्लेम पे जस्ट अच्छे से हम इसको डीप फ्राई कर लेंगे ताकि जो मैदा और अंडा वगैरह है वो भी कुक हो जाए अच्छे से, इसमें ना चीज़ भी अंदर मेल्ट हो जाएगा। तो जी बहुत ही बेहतरीन तरीके से फ्राई हो गए हैं, देखिए खाने में बहुत ही टेस्टी लग रहे हैं। फ्राई करके हम इसको छन्ने पे निकालेंगे ताकि जो भी एक्स्ट्रा ऑयल है वो ड्रेन हो जाए। तो तैयार हैं बहुत ही मज़ेदार से पोटैटो cheese balls. अब हम इसको खोलते हैं, इसके अंदर चीज़ जो है वो एकदम मेल्टेड सा होना चाहिए। तो ये देखिए माशाल्लाह से बहुत ही बेहतरीन सा ही बन के रेडी हुआ है, बहुत ही डिलीशियस लग रहा है, काफ़ी मज़ेदार सी रेसिपी बन के रेडी हुई है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, यूट्यूब चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में इंशाअल्लाह। अल्लाह हाफिज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Welcome to my kitchen. मैं हूं Chef Hafsa और आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही डिलीशियस से chana chaat की रेसिपी लेके आई हूँ। ये एकदम चटपटा सा बन के रेडी होगा, बहुत ज़्यादा डिलीशियस। तो रेसिपी का कोई भी पार्ट मिस मत कीजिएगा। आइए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें चाहिए उबले हुए आलू। आलू को सिंपल उबाल लें पानी में नमक डाल के, और फिर उबले हुए आलू को इस तरह से स्मॉल चंक्स में कट कर लें। तो जी यहाँ पे आलू कट हो गए हैं। अब हम एक बोल में ऐड कर लेंगे दो कप उबले हुए चने। साथ ही हम यहाँ पे उबले हुए आलू ऐड कर लेंगे। वन टेबल स्पून चाट मसाला, हाफ टी स्पून सॉल्ट यानी कि नमक, वन टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्च, और इस सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम यहाँ पे ऐड करेंगे लेमन जूस। तो दो से तीन लीमू को अच्छे से निचोड़ के इसमें ऐड कर लें। फाइन चॉप किया हुआ हरा धनिया ऐड करेंगे तकरीबन टू टेबल स्पून। बारीक प्याज को चॉप करके यहाँ पे ऐड कर लेंगे। एक प्याज को बारीक चॉप कर लें। दो टमाटर को इस तरह स्मॉल चंक्स में कट करके ऐड कर लेंगे। बेसन फुल्की ऐड कर लेंगे। यहाँ पे बेसन फुल्की किस तरह से बनाई जाती है मैं आई बटन में लिंक ऐड कर लूँगी, वहाँ से आप चेकआउट कर लीजिएगा।
बेसन फुल्की चाट में बहुत ही डिलीशियस लगती है, इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जिस तरह मैं सीक्वेंस में मसाले ऐड कर रही हूँ ना, इसी तरीके से आप कीजिएगा। अब हम यहाँ पे ऐड करेंगे टू टेबल स्पून हरी चटनी। इसकी रेसिपी मैं आई बटन में ऐड कर लूँगी, वहाँ से आप चेकआउट कर लीजिएगा। और साथ ही इमली की चटनी। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब इस चाट को आप दो तरह से सर्व कर सकते हैं। एक तो सिंपल कि आप चाट को इस तरह से एक सर्विंग डिश में निकालें, इसको गार्निश कर लें धनिए से, पापड़ी से, और थोड़ी सी चटनी और डाल दें इसके ऊपर। और हरा धनिया और टमाटर। एक तो आप इस तरह से सर्व कर सकते हैं, ये बहुत ही डिलीशियस लगता है। तो बहुत ही डिलीशियस है, ये एक तरह से सर्व हो गया है। दूसरा तरीका ये है कि आप एक बोल में ले लें एक कप दही। अब अगर ज़्यादा मीठा रखना चाहते हैं तो आप ज़्यादा चीनी ऐड कर लें। मैं यहाँ पे वन टीस्पून शुगर ऐड कर रही हूँ। हल्का सा नमक ऐड कर लें और इसको अच्छे से मिक्स कर लें। दही को डायरेक्टली चाट के ऊपर ऐड करें इस तरह से। इसके ऊपर ऐड कर लें थोड़ी सी इमली की चटनी और हरा धनिया। तो जी तैयार है बहुत ही डिलीशियस सा chana chaat. कमेंट सेक्शन में आप मुझे ज़रूर से बताइएगा कि दोनों तरीकों में से आपको कौन से तरीके से खाना ज़्यादा पसंद है।